हमारी तकनीक इतनी एडवांस हो चुकी है कि हम न सिर्फ ब्रह्मांड की गहराईयों में जहांक रहे हैं, बलकि ऐसी चीजें भी बना रहे हैं जो हमारी समझ से बाहर थी। आज इस वीडियो में हम तीन ऐसी अविश्वसनिय खोजों के बारे में जानेंगे, जो हमारे विज्ञान को नई उचाईयों पर ले जा रही हैं। शुरुवात करते हैं ब्रह्मांड के एक अनोखे रहस्य से, जिसे बिग रिंग का नाम दिया गया है। हाल ही में UK की PhD स्टूडेंट इलेक्सिया लोपेज ने इस विशाल मेगा स्ट्रक्चर की खोज की है। यह सनरचना प्रिथवी से लगभग 6.9 बिलियन प्रकाश वर्ष दूर स्थित है और यह इतनी बड़ी है कि इसकी चोडाई मापने के लिए हमें लगभग 13000 मिलकी वे गैलेक्सीज को एक सीधी लाइन में रखना पड़ेगा। अब सोचिए इतने विशाल स्ट्रक्चर का हमारी आकाश गंगा से इतनी दूरी पर होना कितना अविश्वसनिय लगता है। का यहां होना दर्शाता है कि ब्रह्मांड में ऐसी जगहें भी हैं जो खास हैं जहां पर मैटर या द्रव्य असामान्य रूप से एकत्रित है। अब अगर यह सिध्धान्त गलत साबित हो गया तो इसका मतलब है कि हमारी कॉस्मोलोजी के मॉडल में बदलाव करने होंगे। इस खोज के बाद वैज्ञानिक यह सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि शायद ब्रह्मांड के कुछ रहस से अभी भी हमारी समझ से बाहर है। दे बिग रिंग जैसी सनरचनाएं हमें बताती हैं कि ब्रह्मांड में हमारे लिए अभी बहुत कुछ खोजने और समझने के लिए बाकी है। उन्ही पर हमला करते हैं बिना किसी स्वस्थ टिशू को नुकसान पहुँचाए। इन नैनोबोट्स को डिजाइन इस तरह से किया गया है कि वे कैंसर के सेल्स के पास जाकर उन पर हमला कर सकते हैं और उन्हें खत्म कर सकते हैं। इस तकनीक की मदद से कैंसर ट्रीटमेंट जगह पर ही काम करते हैं, जिससे यह तकनीक ज्यादा सुरक्षित बन जाती है। आने वाले समय में नैनोबोट सिर्फ कैंसर ही नहीं, बलकि दूसरी बीमारियों में भी बहुत मददगार साबित हो सकते हैं। ये छोटे-छोटे रोबोट्स उन जगहों तक पहुँच सकते हैं, जहां सामान्य सरजरी या ट्रीटमेंट नहीं पहुँच सकते हैं। अब बात करते हैं एक और अध्भुत आविशकार की, जो है मिनी नुकलियर बैटरियां। इमेजिन कीजिये कि एक ऐसा फोन जो कभी चार्ज ही न करना पड़े या एक ऐसी घड़ी जिसका सेल कभी भी न बदलना पड़े। ये हकीकत में मुम्किन हो सकता है और इसी दिशा में एक नई तकनीक सामने आई है। चीन की कमपनी बीजिंग बीता वोल्ट न्यू एनरजी टेकनोलोजी ने ऐसी बैटरियां बनाई हैं जो किसी सिक्के जितनी छोटी हैं और बिना चार्जिंग के 50 साल तक चल सकती हैं। ये बैटरियां न्यूकलियर पावर का इस्तिमाल करती हैं और इनका निर्मान इस तरह से किया गया है कि इन्हें चार्ज करने या मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ती हैं। ज्ञान ने उस तर तक प्रगती कर ली है जहां हम खुद को भगवान जैसा महसूस कर सकते हैं। जोजों के बाद हमारी सोच में बदलाव आएगा। यह सभी सवाल विज्ञान के इस नए युग के लिए महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी दिल्चस्प लगी, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले। अर्ण